ऑलराइट, तो SRIKANTH मूवी जो एक बायोग्राफिकल मूवी है srikanth bolla नाम के एक आदमी के बारे में, जो एक ब्लाइंड आदमी है, लेकिन उससे भी बढ़ के वो एक बहुत ही सक्सेसफुल अवार्ड विनिंग और बहुत ही बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट है और काफ़ी होशियार आदमी है। अब देखो, अगर आपने इस मूवी का ट्रेलर देखा है तो स्टोरी उतनी ही है, मतलब जितना हमें ट्रेलर में देखने को मिलता है बस वही पूरी मूवी की स्टोरी है, अपार्ट फ्रॉम एक छोटा सा कैरेक्टर आर्क जो कि मूवी के सेकंड हाफ में आता है और कुछ हार्डली पंद्रह मिनट का वो कैरेक्टर आर्क होगा, लेकिन उतना अगर छोड़ दो तो जितना ट्रेलर में है वही सारा मूवी में है। अब इस मूवी के बारे में काफ़ी मतलब ग्लेयरिंग नेगेटिव पॉइंट है, लेकिन मैं उस नेगेटिव पॉइंट को काइंड ऑफ जस्टिफाई कर सकता हूँ, मतलब एटलीस्ट समझ सकता हूँ कि वो नेगेटिव पॉइंट क्यों आ रहा है। तो अब देखो, नेगेटिव पॉइंट ऐसा है कि इस मूवी में आपको जो मेन कैरेक्टर है उसके बारे में इमोशंस फील नहीं होंगे। और ये क्यों इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये movie is filled with hurdles. मतलब अगर आपने ट्रेलर देखा है तो आपको कहानी तो डेफिनेटली पता है कि वो किस किस हर्डल्स के साथ वो गुजरे थे, लेकिन जैसे कि ट्रेलर में ही जो मतलब फ्लो था ट्रेलर का ही, कि मतलब जैसी वाइब थी कि मतलब हंसते खेलते जो भी सारे डिफिकल्टीज है वो पार हो जाते हैं एंड फिर वैसे ही मूवी हो जाती है, तो वैसी वाइब मिल रहे थे ट्रेलर से and same to same movie है। मतलब मूवी में भी इसके वजह से ही हमारे कुछ वो मेन कैरेक्टर के साथ इमोशन जुड़ते नहीं है, क्योंकि जब भी कोई हर्डल आता है तो हंसते खेलते से ही वो मतलब ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता है, लेकिन ऐसे ही वो सब कुछ पास हो जाता है। लेकिन I can imagine कि ऐसा रियल लाइफ में नहीं हुआ होगा, क्योंकि जितने भी सारे चीज़ें थे वो काफ़ी बड़े बड़े चीज़ें थे, मतलब ऐसा नहीं था कि कोई छोटा सा हर्डल था, सारे के सारे हर्डल्स काफ़ी बड़े बड़े थे, लेकिन मूवी में देखते हुए एकदम आराम से, ऑलमोस्ट आराम से ही सारे पार हो जाते हैं। तो उसी की वजह से जो इमोशनल कनेक्ट, जो मतलब इमोशनल जर्नी के साथ एज एन ऑडियंस हम जाना चाहते हैं मूवी के मेन कैरेक्टर के साथ, जो कि एक ब्लाइंड कैरेक्टर है लेकिन फिर भी इतने सारे बड़े बड़े चीज़ें कर रहा है एंड सच में काफ़ी बड़े बड़े चीज़ें होते हैं, लेकिन आप वो एक कनेक्ट नहीं बना पाते हो। लेकिन हाँ, इसके लिए ही मतलब एक थोड़ा सा जस्टिफिकेशन वाला पॉइंट है मेरे पास। अब देखो, वो पॉइंट कुछ ऐसा है, मतलब मूवी का जो अप्रोच है वो अप्रोच इस तरीके से नहीं होगा कि एट द एंड लोग इमोशनल हो जाए, लेकिन इनफैक्ट उनका अप्रोच कुछ ऐसा होगा कि मूवी देखने के बाद आदमी को एक जॉयफुल फन ब्रीजी मूवी देखने को मिले। And if that was the intention then I think कि उसके ऊपर वो ठीक ठाक उन्होंने काम किया है, क्योंकि मूवी देखने के बाद आपको इमोशनल नहीं लगता है, इनफैक्ट आपको लगता है कि हाँ ठीक है, दो घंटे की अच्छी खासी जहाँ पे एक इमोशनल स्टोरी थी, लेकिन एकदम फन वे में दिखा दी एंड दैट्स इट। ये सारे आपको चीज़ें लगेंगे मूवी देखने के बाद। अब मैं बात करना चाहूँगा एक ऐसे सीन के बारे में जो मूवी के शुरुआत के पाँच छः मिनट में ही आता है। अब मैं बताऊंगा नहीं वो सीन क्या है, लेकिन वो सीन देखते हुए मुझे लगा यार ये क्या डार्क सीन है, मतलब काफ़ी ज़्यादा डार्क सीन था वो। एंड इमीडिएटली मुझे लगा कि क्या ये सच में रियल लाइफ में हुआ होगा या फिर ये इसको एक, अ, यू नो क्रिएटिव लिबर्टी ली है मूवी के क्रिएटर्स ने। एंड आई थिंक कि क्रिएटिव लिबर्टी ही होगी, क्योंकि यार बहुत ही ज़्यादा डार्क सीन था। और फिर मैंने मूवी के इंटरवल में बैठ के उसके बारे में सर्च भी करा, लेकिन ऐसे बारे में कोई कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन मिली नहीं। लेकिन हाँ, जब आप मूवी में वो सीन देखोगे आपको क्लिक हो जाएगा एंड मेरी याद आएगी होपफुली।
अब बात करते हैं परफॉर्मेंसेस के बारे में। अब देखो, ऐसी मूवी में जहाँ पे हमारा लीड कैरेक्टर एक ब्लाइंड आदमी है या ऐसा कहो कि एक फिजिकली चैलेंज्ड आदमी है, तो ऐसा रोल भी आप जब भी कोई एक्टर को प्ले करता हुआ देखते हो तो आपको सीधा सीधा नोटिस होता है कि कुछ तो अलग उनके एक्टिंग में दिखना चाहिए। मतलब जैसे भी उनके मैनरिज्म्स होते हैं, जैसे कि वो लोगों के साथ बात करते हैं, जैसे कि वो चलते हैं, हर एक चीज़ में कोई डिफरेंट चीज़ आती है, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो डिफरेंट चीज़ को आप कंसिस्टेंटली पूरे मूवी में बना के रखे, and that was done nicely by Rajkumar Rao in this movie. फिर जो बाकी के कास्ट मेंबर्स भी है, जैसे कि Jyotika, उनका भी कैरेक्टर भी अच्छा था, एक्टिंग भी अच्छी थी। फिर Sharad Khelkar, उनका रोल छोटा था लेकिन अच्छा खासा था। लेकिन जो Alaya F है, बड़े में या छोटे में आपने अगर देखी होगी या फिर एटलीस्ट मेरा रिव्यू देखा होगा तो मैंने कहा था बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग वो कैरेक्टर था। एंड यहाँ पे वो कम्प्लीटली डिफरेंट, मतलब कम्प्लीटली पूरा पूरा शिफ्ट, पूरा वो जज्बात बदल दिए वो वाला। यहाँ पे एकदम उनका सिंपल अच्छा खासा कैरेक्टर था, सपोर्टिंग वाला था, कैमियो ही कह सकते हो, और अच्छा खासा था। मतलब यहाँ पे उनकी एक्टिंग की रेंज दिखती है कि यार वो वैसा भी काम कर सकती है और ऐसा भी काम कर सकती है, तो अच्छा दिखा। अब मैं बात करना चाहूँगा एक मूवी के डब्ल्यू टी एफ मोमेंट के बारे में। अब देखो, सीन कुछ ऐसा था, बड़ा कोई स्पॉइलर है नहीं, लेकिन हमें एक ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है कि जैसे ही हम एयरक्राफ्ट मतलब एरोप्लेन के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलती है, उसके सीटिंग के बारे में, कि जैसे ही आप एरोप्लेन में एंटर करोगे वैसे एक साइड पे तीन सीट्स होंगे, दूसरे साइड पे तीन सीट्स होंगे और ऐसे रो होंगे। और जो हमारा मेन कैरेक्टर है जो उनमें से एक सीट पे जाके बैठने वाला है, उसकी सीट सीधा जाके राइट वाले में होने वाली है। लेकिन उसके अगले ही शॉट में, लिटरली उसके अगले ही सीन में हमें दिखाया जाता है कि हमारा जो मेन कैरेक्टर है वो उसके सीट पे बैठा हुआ है, लेकिन पहली बात सीट राइट पे नहीं लेफ्ट पे है। और दूसरी बात, तीन तीन सीट्स मैंने बोले थे कि दोनों साइड पे तीन तीन सीट्स है, लेकिन इस बार मुझे तो बस दो ही सीट्स दिखे लेफ्ट साइड में। मतलब अब बात करते हैं एक आइकॉनिक गाने के बारे में जो इस मूवी में यूज़ किया है, वो है पापा कहते हैं, पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा वो वाला गाना। And I can definitely say कि वो गाना इस मूवी के पूरे थीम को, मैच को एकदम आराम से सूट हो रहा था, और वो गाना भी इस मूवी के वाइब को कॉम्प्लीमेंट कर रहा था या फिर इस मूवी के वाइब बना रहा था। एकदम फनी हंसते खेलते निकलने वाली जो वाइब थी, ब्रीजी वाली मूवी, उसको एकदम अच्छी तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। अब मैं बात करना चाहूँगा मूवी के एंड के बारे में। अब देखो, मूवी के एंड में आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपको कुछ कुछ बहुत बड़ा हो गया या फिर कुछ बहुत बड़ा हमने देख लिया, क्योंकि ऐसा कि मैंने, जैसे कि मैंने पहले बोला कि जो अप्रोच वाला था मूवी का, लेकिन उसके बारे में दूसरा पॉइंट भी ऐसा है कि मूवी की जो कहानी जिस आदमी के बारे में बोली जा रही है वो आदमी काफ़ी छोटा आदमी है, मतलब उम्र से, मतलब वो बस अभी उनके मिड थर्टीज़ में ही है, मतलब अर्ली थर्टीज़ या मिड थर्टीज़ में ही है। लेकिन आप सोचो कि उनके मिड थर्टीज़ में ही अगर उनके ऊपर एक biopic बन जाती है तो कितने बड़े उन्होंने कुछ काम किए होंगे, जो उन्होंने करे भी है, डेफिनेटली करे है। लेकिन उसके वजह से ही जो एक स्टोरी के पर्सपेक्टिव से जो नैरेटिव आता है कि जो एंड में जाके जो हम जब कुछ बड़ा एक्सपेक्ट करते हो मूवी से, तो वो कोई बड़ी चीज़ इतनी हमें देखने को नहीं मिलती है। And part of the reason is कि इस आदमी की जर्नी तो अभी शुरू ही है, मतलब इस आदमी की जर्नी तो अभी बहुत बाकी है, तो उसकी वजह से ऐसा कोई बड़ा सा इवेंट वगैरह देखने को नहीं मिलता एंड में। लेकिन हाँ वही पूरी मतलब फन ब्रीजी वैसी वाली पूरी वाइब निकल जाती है। At the same time movie की वो कहानी तो बताता है, लेकिन वही फन वाले वे में इमोशनल होकर ज़्यादा कहानी नहीं बताई जाती। तो हाँ that's all I want to talk about in this video. और अभी मैं जाने वाला हूँ Planet of the Apes movie देखने के लिए, जिसका वीडियो आपको मेरे इंग्लिश वाले चैनल पे मिलेगा, जिसका नाम है Peaky Insights. जो आप यहाँ पे उसको देख सकते हो, यहाँ पे कहीं तो भी, तो इसको क्लिक करना एंड उस चैनल पे जाना एंड प्लीज़ रिसेंट वाले वीडियोस देख लेना and please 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 subscribe जरूर करना। And as always thank you so much for watching.